नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। रालोसपा के सुप्रीमो Upendra Kushwaha को लेकर के एक बार फिर से सियासत गर्म है। दरअसल बिहार में bjp के वरिष्ठ नेता CP Thakur की तरफ से एक बड़ा बयान सामने आ गया है। CP Thakur ने कहा है कि Upendra Kushwaha से मैं पहले भी कोशिश कर रहा था कि वो NDA में वापस आ जाएं और आगे भी कोशिश करता रहूंगा कि उनकी NDA में वापसी हो जाए। CP Thakur ने कहा है कि राजनीति है, गलतियां होती हैं और उन गलतियों की गुंजाइश भी रहती है। तो इतना ही नहीं कहा, उन्होंने ये भी कह डाला कि अगर Upendra Kushwaha चाहें तो NDA के शीर्ष नेतृत्व, bjp के शीर्ष नेतृत्व से जा करके मुलाकात कर सकते हैं और सब कुछ पहले जैसा हो सकता है। आपको बता दें कि Upendra Kushwaha को लेकर के बहुत सारे सवाल उठने लगे हैं जब से CP Thakur ने उनकी NDA में वापसी का बयान दिया है। Upendra Kushwaha फिलहाल धरना दे रहे हैं, विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और इस बीच CP Thakur का ये बड़ा बयान सामने आया है। देखिए, CP Thakur का जो बयान है वो कई मायनों में अहम है। बिहार में विधानसभा 2020 का चुनाव बहुत बहुत करीब है और उससे पहले NDA कोशिश में है कि बिहार में एक मजबूत रणनीति तैयार की जाए। Upendra Kushwaha लगातार सवाल उठाते रहते हैं, केंद्र सरकार के खिलाफ सवाल उठाते रहते हैं। शिक्षा एक ऐसा मुद्दा था जिसको लेकर वो NDA सरकार से विरोध उन्होंने किया अपनी मांगों को लेकर के। जब उनसे मुलाकात नहीं हुई, अमित शाह की मुलाकात नहीं हुई, बार बार वो दिल्ली जा रहे थे, जब इन सब चीज़ों पर बात नहीं बनी तो आखिरकार उन्होंने NDA छोड़ दिया और महागठबंधन में आ गए थे। अब जब से महागठबंधन में हैं तब से लगातार विरोध की मुद्रा में है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar के खिलाफ सड़कों पर खुद लाठी खाने भी उतर जाते हैं, विरोध प्रदर्शन करते हैं और एक बार फिर से वो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इस बीच bjp के सीनियर लीडर CP Thakur का ये बड़ा बयान सामने आया है। ऐसे में अब देखना होगा कि Upendra Kushwaha की तरफ से, उनकी पार्टी की तरफ से, rlsp की तरफ से इस पर क्या प्रतिक्रिया होती है। लेकिन CP Thakur ने Upendra Kushwaha के NDA में वापसी के बयान देकर के सियासत जरूर गर्म कर दी है। बिहार विधानसभा का शीतकालीन सत्र का चौथा दिन है और कहीं ना कहीं कई मुद्दों को लेकर के अगर इस मुद्दे को भी उठा तो फिर और ज्यादा सियासत होगी। आप LiveCities के साथ बने रहिए, हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएं। धन्यवाद।